नश्क्राइब दोस्तों किसे आप सबोगा I'm sure कि आप लोग जहां बहुत अच्छे होंगे आज के इस वीडियो में जो है affiliate marketing course के अंदर जो मैं आपको बताने वाला हूँ कि domain जो है वो किस तरह से book करना चाहिए किस तरह से आपको क्या-क्या details को ध्यान में रखना है और hosting जो है आपको कहां पर आपको खरीदनी चाहिए यह बहुत ही आसानी से मतलब बहुत ही कम पैसे देखो अभी तक क्या है कि आपने affiliate marketing के बारे में जब सुना है अभी उसको ज़्यादा काम नहीं कि आपको पता नहीं है अच्छल में आपको खुद के उपर confidence नहीं कि वाकि जो है affiliate marketing से पैसा जो है वो कमाया जाता भी है कि नहीं जाता है किस तरह से income होगी हमारी भी होगी कि नहीं होगी बहुत सारे सवाल हमारे mind के अंदर चलते रहते हैं तो इसलिए मैं आपको एक बहुत ही कम price के अंदर क्योंकि देखी यहां पर website अगर वाकि आप अपने affiliate marketing प्रोग्राम के अंदर जो है success होना चाते हो आप passive income काफी अच्छी खासी कमाना चाते हो तो आपके लिए बहुत ही important है एक website होना और एक अच्छी hosting होना तो यह बहुत ही important है बहुत ही मायने रखता है तो इसके लिए मैं आज आपको बताने वाला हो कि आपको domain book करते वक् रखना है कहां पर आपको domain book करने नहीं वह बताऊंगा फिर आपको जो है मैं यहां पर बताने वाला हो कि hosting जो है आप कहां पर बहुत ही कम price के अंदर जो है और अच्छी hosting जो है आपको यहां पर मैं कोई third party को introduce नहीं करूंगा क्योंकि दूसरे किसी पर believe कर पाना यह बहुत ही मुश्किल होता है तो मैं अपनी उपर believe कर सकता हूँ I know कि मैं आपको support कैसी दे सकता हूँ तो इसलिए जो है मैं आपको hosting options भी ऐसे बताने वाला हूँ जहां पर जो अगर आपको कोई भी परिशानी आती है तो directly मैं जो है आपको support देने वाला हूँ तो चलिए चलते हैं laptop screen पर वहीं चलके देखते हैं कि किस तरह से जो है आपको domain book करना है क्या चीजों को ध्यान में रखना है या फिर आपको hosting book करनी है तो कहां पर करनी है और उसके बाद का process कैसा होगा क्योंकि आने वाले वीडियो के अंदर मैं आपको website पूरी affiliate marketing की किस तरह से set करनी है सारी ची ले domain booking के लिए जो कि सब लोग बोलते हैं godaddy.com तो यहां पर चलता है मैं आपको लिके चलता हूँ godaddy.com के उपर यहां पर जाके एक domain जो है book करने की हम कोशिश करते हैं तो यह affiliate marketing के अंदर सबसे important होता है कि आप जो है na .com extension को जो है hire करो क्योंकि .com के अंदर अगर आपको क कोई अच्छा domain मिल जाता है तो .com के अंदर ही book करो तभी आपको जो है affiliate marketing के अंदर जादा से जादा benefit मिल पाएगा क्योंकि जर्नली लोगों की intention क्या है कि वह कोई भी नाम याद रख लेते हैं उसके बाद की extension होती है ना वह हमेशा .com ही याद रह पाता है यहसे कि यहां प xyz कर देते हैं xyz.com यह जो है एक domain हम बुक करना चाहते हैं तो मैं यहां पर search domain पर click करता हूं तो जैसे मैंने यहां पर search domain पर click कर रहा हूं आपके सामने तो आप देख से तो यहां पर क्या है यहां पर nix earn xyz.com is available यहां पर booking कितना बता रहा है जस्ट 1189 के अंदर यह domain आपक दो साल के लिए मिलेगा तो हम सीधा का सीधा इसको add to cart कर देते हैं अब add to cart करते हैं तो यहां पर चलते हैं continue to cart पर click करेके तो यहां पर आप दिख पाएंगे कि यहां पर बहुत सारी और भी आपको information देगा जिसके जरीए जो आपको कुछ डालनी है कि नहीं लेनी है अब तो यहां पर privacy protect अगर आप चाहते हो कि यह domain किसका है reveal ना हो तो आप यहां पर privacy protect का option जो है select कर सकते हैं बट इसके लिए अलग से आपको 100 rupees जो है वो pay करना पड़ेगा अगर आप नहीं करना चाहते तो आपने यहां पर no thanks पर click करके यहां पर सब जगे पर no thanks पर click कर दो और क करने के बाद यहां पर continue to cart पर click करते हैं जैसे आप यहां पर continue to cart पर click करेंगे तो अब आप देख से यहां पर आपका price कितना मिल रहा है 1198 मिल रहा है दो साल का जबकि हमें कितना मिल रहा था वहां पर 149 पर year मिल रहा था उसके बाद अगर आप उसको multiply भी करते हो 2500 को तो आपका 300 रुपया होता है यहां पर आपका price काफी ज़्यादा बढ़ चुका है तो यहां पर हम यहां पर दो साल करके देख लेते हैं यहा ऑप जैसे दो साल ओ गया तो यह एक को डिलीट कर दे शायद डबल हो गया एक को मैंने यहां पर डिलीट कर दिया तो अब बच्छा एक एक बच्चा दोड़ा सो पांच रुपे एक साल के लिए करते हैं यहां पर एक साल को सलेक्ट करते हैं तो एक साल का सलेक्ट करने के बाद हमें 990 रुपे में मिल रहा है तो आप जैसे आप यहां पर और आगे कंटीनू करोगी तो आम शौर कि इसमें और कुछ न कुछ जो है चार्जिस आपके इंक्रीज हो जाएंगे लेकिन मैं आपको ऐसी वेबसाइट बतांगो क्योंकि इससे भी आपको कम पैसे में जो है आप अपना डोमेन जो है बुक कर सकते हैं आपको यहां पर लिखना जे इ करते हैं क्योंकि यहां पर डॉट anti-macहाइट को और यहां पे गो पर क्लिक करते हैं जैसे यहां पर गुबे करोगे तो आपको यहां पर अलग से सर्चार्ज दिखा देगा is करते हैं और continue final जहां पर चेक आउट होना है वहां तक जाते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर आपको मिलेगा तो free DNS और free email forwarding यह free के है तो आप इसको select कर लिजे इसके बाद आप इसको continue कीजे तो continue करने के बाद आप देख सकते हैं आपको अपनी registration डेटेल वगरा भनी है आप देख सकते हैं आपको मात्र पे करने हैं 750 रुपे राइट वहीं पर इसी domain के लिए आपको कहां कितने प्रप्पे करने पड़े औरम करीब एकहजा़ रुपया आपको करना पड़र रहा यहां पर तो करीब यहां पियाँ आप नहीं नहीं करते वे आप अप यहां पर помम जेंपो अपना 500 रुपया बचा सकते ये पहली आपकी सेविंग एक बार आपने यहां पर डोमेन बुक कर लिया उसके बाद आपको होस्टिंग के लिए जो है मैं आपको बताता हूँ आपको जाना यहां पर लिखना है आपको यह 45 रुपीज पर मन्त के इसाब से प्लान पहला आपको इसी को सेलेक्ट करना है 1 GB का SSD आपको स्पेस मिलने वाला है एक आपकी वेबसाइट होगी 10 GB का bandwidth पर मन्त आपको मिलने वाला है फ्री SSL certificate मिलने वाला है और यहां पर 7 days money back guarantee आपको दे रहा हूं यहां पर 99.9% सर्विस का अप्टाइम की guarantee है और इसके बाद आपको यहां पर order now करना है order now पर जैसे आप यहां पर click करोगे तो फिर आपका जो भी domain है वो domain आपको जो आपका पहले domain बुक करना है उसके बाद आपको hosting बुक करने के लिए यहां पर आना है तो यहां से आने के बाद जो है आपको hosting को add करना है तो जो आपने domain बुक करा है तो जैसे कि यह हमारा domain है इसी को हम क्या कर लेते हैं यहां से copy कर लेते हैं और यहां पे जाके आप इसको यहां पे करोगे तो यहां पे भी .com अलड़ी यहां पे section पे available है तो यहां पे आपको लिखना है .com तो यहाँ पर dot com लिखने के बाद आप यहाँ पर use करोगे तो यहाँ पर यह verify करेगा कि आपका domain जो है वो registered है की नहीं है एक बार verification के बाद जाओ अगर आपका domain book होगा तो definitely यहाँ पर verify हो जाएगा और verify होने के बाद आप यहाँ पर continue करोगे और आपका जो है payment होगा तो अगर आप 45 रुपे की अगर बात करें तो यहाँ पे मैं calculate करता हूँ तो 45 रुपीज आपको पर मत देना है और यहाँ पे आपको देना है 12 मेने के लिए आपको एक साल के लिए लिए तो आप यहाँ पे एक साल के लिए ले सकते हो हर मेने के लिए लेना है आपको हर मेने आप 45 रुपे दे सकते हो अगर आपको quarterly लेना है half yearly लेना है जैसा भी आपको लेना है वैसा ही आप यहां से इसमें calculation कर सकते हो पर मैं annually की बात करूँ कि एक साल का भी अगर आप pay करते हो तो मातर आपको 540 रुपे प्लस जो है 7500 रुपे का आपका डुमेन तो 1290 रुपे के अंदर आपकी affiliate website वो ready हो जाएगी और जिसके चलते आप बहुत आसानी से जसे जसे मैं आपको बताऊंगा वैसे वैसे आप मेरे साथ बढ़ सकते हैं तो बढ़ने के बाद आप अराम से अपनी website को जो है affiliate marketing के जरीए 1300 रुपे तो बहुत कम है इससे कहीं ज़्यादा पैसा जो है विदन एक साल जो है आप अपनी website से affiliate marketing के जरीए कमा सकते हैं तो दोस्तों I am sure कि आपको यहां तक process जो है आपको complete कर लेना है domain book कर लेना है .com के अंदर कौन सी website पर करना है वो भी मैंने बता दिया है और जो है उसके बाद आपको hosting कहां से करनी है मैंने वो भी बता दिया है दोनों ही domain booking और hosting दोनों के ही link आपको description के अंदर मिल जाएंगे और जल्दी से जाके आप यहां से book कर लें अपनी web hosting और अपना domain भी register कर लें और आने वाले वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आपको अपनी website को पूरा affiliate के लिए तयार करना है और कौन-कौन से से plugin है जिनकी help लेनी है आपको सारी detail में बताऊंगा तो I am sure दोस्तों अगले वीडियो तक जो है आप यह सारी चीजे setup कर चुके होंगे I am sure आपका सारा जो doubt है वो clear हो गया होगा फिर भी अगर आपका कोई doubt रह गया है कोई भी query है do let me know in the comment section below so दोस्तों आज के इस वीडियो के ले इतना ही अगला वीडियो आने तक safe रहे, alert रहे and be always good to others